लास्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस कर रहे थे Plant Stress और Plant Stress में हम लोगों ने ओके, तो लास्ट लेक्चर में हम लोग Plant Stress पढ़ रहे थे। Plant Stress में हम लोगों ने पिछली बार वाटर स्ट्रेस पर डिस्कशन किया था और अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Temperature Stress. तो Temperature Stress में हमने आपको ऑलरेडी ये बताया था कि Temperature Stress सिर्फ मीन्स की पर्टिकुलर अगर हाई टेम्परेचर हो तभी नहीं, अगर लो टेम्परेचर है तो भी स्ट्रेस हो सकता है और अगर हाई टेम्परेचर है तो भी Temperature Stress हो सकता है। तो पहले हम लोग यहाँ पे कोल्ड और लो टेम्परेचर की बात करते हैं। कोल्ड और लो टेम्परेचर की बात करते हैं तो कोल्ड और लो टेम्परेचर में प्लांट पे क्या स्ट्रेस हो सकता है? तो एक होता है चिलिंग स्ट्रेस, एक होता है चिलिंग स्ट्रेस। और चिलिंग स्ट्रेस की कंडीशन क्या है, वहाँ पे टेम्परेचर होगा 0 डिग्री टू 15 डिग्री सेंटीग्रेड और chilling stress non freezing temperature है, ठीक है। तो, तो चिलिंग स्ट्रेस कब होगा, जब नॉन फ्रीजिंग टेम्परेचर, क्योंकि फ्रीज कब करेगा, जब ज़ीरो से लेस होगा, तो उस समय फ्रीजिंग कंडीशन होगी। तो क्योंकि यहाँ पे लिखा है 0 टू 15 डिग्री सेंटीग्रेड, तो वो चिलिंग स्ट्रेस कॉज करेगा। Less than 0 degree will cause the freezing stress. और जब, जब क्या हो जाए कि ज़ीरो से कम हो जाए टेम्परेचर, तो उस समय जैसे माइनस फोर इस तरह से चला जाए तो वहाँ पे फ्रीजिंग स्ट्रेस हो जाएगा। The condition is shown by many tropical plants. Most effective temperature for chilling, chilling के लिए सबसे ज़्यादा इफेक्टिव टेम्परेचर क्या है, 10 डिग्री सेंटीग्रेड। कभी आपने आ, जो आ, बनाना होता है उसको आप फ्रिज में नहीं रखते हैं, है ना, शायद आप लोग ऐसा करते होंगे। और अगर आप बनाना को फ्रिज में रख देंगे तो वो क्या हो जाएगा, वो ब्लैक ब्लैक हो जाता है। उसको आप अगर आ, पील भी करेंगे तो वो अजीब सा हो जाता है। तो क्यों होता है, क्योंकि उसमें चिलिंग स्ट्रेस हो जाता है। Low temperature also inhibit D one repair cycle. हमने आपको लास्ट टाइम पे फोटो इनिबिशन बताया था। फोटो इनिबिशन में हमने क्या बताया था कि फोटो सिस्टम 2 में दो प्रोटीन होते हैं, डी वन एंड डी टू, ठीक है। और डी वन में क्या होता है कि जब हाई इंटेंसिटी की लाइट पड़ती तो उस समय डी वन क्या हो जाता है, फोटो सिस्टम 2 से डिसअसेंबल हो जाता है, क्योंकि ये एक इसका प्रोटीन है फोटो सिस्टम 2 का, तो डिसअसेंबल हो जाता है, जिससे कि फिर फोटो इनिबिशन हो जाता है, फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाता है। तो अब इसके बाद फिर क्या होता है कि अगर इसका डी वन का फिर से रीसिंथेसिस हो जाए और फिर इससे वो वापस पी एस टू में असेंबल हो जाए तो फोटो इनिबिशन खत्म हो जाएगा। तो एक डी वन रिपेयर साइकिल चलती है, तो वहाँ पे जब डी वन रिपेयर साइकिल चलेगी और अगर सपोज फोटो इनिबिशन हो गया है तो फिर क्या होगा, डी वन रिपेयर साइकिल के थ्रू वो ठीक हो सकता है। ये डी वन रिपेयर साइकिल हमने जैसा बताया कि डी वन रिपेयर साइकिल भी लो टेम्परेचर की वजह से क्या हो सकती है, लो टेम्परेचर की वजह से इनहिबिट हो सकती है, ठीक है, मतलब कि वो रिपेयर नहीं कर पाएगी। और चिलिंग सेंसिटिव प्लांट है high proportion of unsaturated fatty acid. तो जब हम सेल बायोलॉजी आपको बताएंगे तो वहाँ पे हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन बताएंगे तो हम आपको बताएंगे कि अनसैचुरेटेड फैटी एसिड और सैचुरेटेड फैटी एसिड का क्या इंपॉर्टेंट रोल है फ्लूइडिटी में, मेम्ब्रेन की फ्लूइडिटी में। तो जब चिलिंग सेंसिटिव प्लांट होते हैं तो उनमें हाई प्रोपोर्शन में हाई हाई प्रोपोर्शन में क्या होता है, अनसैचुरेटेड फैटी एसिड होते हैं जो कि मेम्ब्रेन को क्या रखने की कोशिश करते हैं, फ्लूइड कंडीशन में रखने की कोशिश करते हैं। और अगर सैचुरेटेड हो जाएगा तो क्रिस्टलाइन फॉर्म हो सकता है, तो उस कंडीशन में मतलब कि सेल का सर्वाइव करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इसीलिए क्या होता है कि जब चिलिंग सेंसिटिव प्लांट होते हैं तो उनमें हाई प्रोपोर्शन में अनसैचुरेटेड फैटी एसिड पाए जाते हैं। तो ये तो कोल्ड और लो temperature stress में क्या-क्या चीज़ें होती हैं वो हमने देखा। अब हम लोग हाई temperature stress की बात करते हैं। हाई temperature stress की बात करते हैं और उसमें क्या होता है, जैसे आपको पता है कि ऑप्टिमम टेम्परेचर क्या होता है 37 डिग्री सेंटीग्रेड, लेकिन जैसे ही 40 डिग्री सेंटीग्रेड से टेम्परेचर बढ़ता है वैसे ही क्या होता है कि मीन्स प्लांट में स्ट्रेस होने लगता है। अब वो स्ट्रेस स्ट्रेस होने की वजह से प्लांट के अंदर क्या होता है, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज का फॉर्मेशन होता है और रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज क्या करते हैं, मेम्ब्रेन पर एक्ट करते हैं या सेल ऑर्गेनल्स पे एक्ट करते हैं और सेल में क्या हो सकती है, सेल डेथ कॉज हो सकती है। ठीक है, तो इस तरीके से आपने क्या देखा कि आरओएस जनरेशन हो रहा है हाई टेम्परेचर की वजह से। फिर यहाँ पे लिखा है कि जो सी थ्री प्लांट होते हैं वो मोर ससेप्टेबल होते हैं हाई टेम्परेचर के लिए, मतलब कि अगर हाई टेम्परेचर का स्ट्रेस मिलेगा तो सी थ्री प्लांट ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं rather than C four plant. और C four plant C three plant में जैसे सपोज सबसे पहले तो भाई सी थ्री प्लांट तो मेन प्लांट होते हैं, फिर बाद में सी फोर प्लांट इवॉल्व हुए, तो वो सी फोर प्लांट इवॉल्व ही क्यों हुए जब सी थ्री प्लांट भी तो वही काम कर रहे थे, फिर C three C four plant की ज़रूरत क्या पड़ी? तो कुछ ऐसे इन्वायरमेंटल फैक्टर, कुछ ऐसे प्रेशर की जिससे कि प्लांट में क्या ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी हो। तो जैसे यहाँ पे लिखा है ना कि C three plant more susceptible होते हैं हाई टेम्परेचर के लिए, तो जब हम आपको फोटोसिंथेसिस बताएंगे तो वहाँ पे बताएंगे कि C three C four plant के क्या डिफरेंसेस होते हैं, उनमें किस में ज़्यादा बेनिफिशियल रोल होता है। तो सी फोर प्लांट में कुछ ऐसी एनाटॉमी होती है, कुछ ऐसे मैकेनिज्म होते हैं जो कि हाई टेम्परेचर को भी टॉलरेट कर सकते हैं। ठीक है, हाई टेम्परेचर में cause injury to chloroplast. High temperature की वजह से जैसे हमने बताया कि हाई इंटेंसिटी की लाइट पड़ रही है तो फोटो इनिबिशन हो जा रहा है, है ना। यहाँ पे लिखा है by disturbing the thylakoid structure. अब थैलेक्वाइड स्ट्रक्चर में स्ट्रक्चर होता क्या है, थैलेक्वाइड में फोटो सिस्टम वन पाया जाता है, फोटो सिस्टम यही सब पाए जाते हैं, P S one P S two. तो इन्हीं स्ट्रक्चर को डिस्टर्ब कर देता है जब हाई टेम्परेचर होता है। और high temperature induces synthesis of new family of low molecular mass protein known as heat shock protein. ठीक है, तो Heat Shock Protein ऐसा नहीं है कि जब हाई टेम्परेचर का स्ट्रेस पड़ता है तभी वो मीन्स इंड्यूस होती है। कुछ ऐसी भी Heat Shock Protein होती है जो कि नॉर्मल फंक्शन परफॉर्म करती है, जैसा कि आपने प्रोटीन फोल्डिंग में पढ़ा होगा, मैम ने आपको बताया होगा चैपरॉन, चैपरोनिन्स, है ना, ये सारी चीज़ें डिस्कस हुई होंगी। तो वैसे क्या होता है कि जब एलिवेटेड टेम्परेचर होता है तो उस समय प्लांट अपने अंदर एक नए फैमिली को इंड्यूस करते हैं जिनको हम लोग लो मॉलिक्यूलर वेट की प्रोटीन होती है, उनको हम लोग Heat Shock Protein कहते हैं। और Heat Shock Protein को पहले ड्रोसोफिला में ही डिस्कवर किया गया था। अब Heat Shock Protein को उनके मॉलिक्यूलर वेट के अकॉर्डिंग कुछ मीन्स टाइप्स में डिवाइड करा गया है, जैसे कि H S P ninety, H S P ninety नाम से ही पता चला कि 90 किलो डाल्टन की प्रोटीन होगी Heat Shock Protein. फिर एच एस पी सेवेंटी जो कि नॉर्मली प्रोटीन फोल्डिंग में इन सब जगहों पे इन्वॉल्व होती है, तो उसको हम लोग बोलते हैं मॉलिक्यूलर चैपरॉन या चैपरोनिन बोलते हैं। इसके बाद एक और लो मॉलिक्यूलर वेट के प्रोटीन होते हैं जिनका नाम लो मॉलिक्यूलर वेट रखा जाता है या ग्रेन्यूल्स के नाम से होते हैं, Heat Shock Protein ग्रेन्यूल्स होते हैं, जो कि 17 टू 28 किलो डाल्टन के होते हैं। तो इनके मॉलिक्यूलर बेसिस पर इनको तीन सब कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। फिर भी अब हम लोग यहाँ पे इसको वन बाई वन जितने भी Heat Shock Protein होते हैं उनके हम लोग फंक्शन और उनके टाइप देख लेते हैं। जैसे कि H S P one ten है तो वन टेन मतलब वन हंड्रेड टेन किलो डाल्टन का प्रोटीन होगा, लेकिन इसका फंक्शन क्या है, अननोन है। अगर एच एस पी नाइन्टी की बात करें तो एच एस पी नाइन्टी क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है रिसेप्टर प्रोटीन्स को, है ना, रिसेप्टर प्रोटीन्स जो होती है उनको प्रोटेक्ट करती है। एच एस पी सेवेंटी की बात करें तो ये एक ऐसी ऐसा Heat Shock Protein है जो कि एटीपी डिपेंडेंट प्रोटीन है, इसको एटीपी की रिक्वायरमेंट होती है। जब आपने ये पढ़ा होगा प्रोटीन फोल्डिंग, तो वहाँ पे जब प्रोटीन को फोल्ड कराने में एचएसपी का इन्वॉल्वमेंट होता है तो वहाँ पे एटीपी की रिक्वायरमेंट होती है। तो एटीपी डिपेंडेंट प्रोटीन असेंबली और डिसअसेंबली रिएक्शन, ऐसे प्रिवेंटिंग प्रोटीन फ्रॉम डीनेचुरेशन और एग्रीगेशन, प्रोटीन को प्रिवेंट करता है डीनेचुरेशन से और एग्रीगेशन से, इसको कहा जाता है मॉलिक्यूलर चैपरॉन्स। और ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, साइटोप्लाज्म में, माइटोकॉन्ड्रिया में, क्लोरोप्लास्ट में। फिर एच एस पी सिक्सटी की बात करें तो ये भी मॉलिक्यूलर चैपरॉन्स के नाम से जाने जाते हैं। ये डायरेक्ट करते हैं कि प्रॉपर अगर मल्टी सब यूनिट प्रोटीन है, जैसे आपने पढ़ा होगा कि कई सारे मोनोमर्स मिलकर एक मल्टी सब यूनिट प्रोटीन बना रहे हैं, तो ऐसे केस में क्या होगा कि ये प्रॉपर असेंबली कराने में एच एस पी सिक्सटी यूज होते हैं। और ये भी कहाँ पाए जाते हैं, साइटोप्लाज्म में, माइटोकॉन्ड्रिया में और क्लोरोप्लास्ट में। ठीक है, तो ये एच एस पी सिक्सटी का काम होता है। अब अगर हम लोग लो मॉलिक्यूलर वेट, जो कि हमने बताया 17 टू 28 किलो डाल्टन की प्रोटीन होती है, इनके फंक्शन मेजर तौर पे नहीं पता है, अननोन है, लेकिन फिर भी ऐसा देखा गया कि जो ये एच एस, ये low molecular weight heat shock protein होते हैं, ये क्या करते हैं, रिवर्सिबली, मतलब कि एग्रीगेट्स बना लेते हैं, मतलब ये ग्रेन्यूल्स टाइप के, क्योंकि लो मॉलिक्यूलर वेट के प्रोटीन होते हैं, छोटे छोटे प्रोटीन है, ये ग्रेन्यूल्स टाइप का स्ट्रक्चर बनाते हैं, हीट शॉक ग्रेन्यूल्स बना लेते हैं और एग्रीगेट करके प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। फिर इसके बाद जब ज़रूरत नहीं होती होगी तो आ, मतलब कि रिवर्सिबल लिखा है ना, तो वापस फिर से अपने एग्रीगेट फॉर्म से डिसएग्रीगेट हो जाते होंगे। और कहाँ पे पाए जाते हैं? साइटोप्लाज्म में और क्लोरोप्लास्ट में। इसके बाद यूबिक्विटिन मॉलिक्यूल। अब जैसे आपने यूबिक्विटिन बहुत सुना है, क्योंकि जब किसी भी प्रोटीन को डिग्रेड कराया जाता है ट्वेंटी सिक्स एस प्रोटियाजोम में, तो वहाँ पे एक प्रोटीन बहुत इन्वॉल्व होती है यूबिक्विटिन। और यूबिक्विटिन का काम क्या होता है? यूबिक्विटिन का काम ये होता है कि सपोज ये कोई टारगेट प्रोटीन है और इस टारगेट प्रोटीन को अगर डिग्रेड कराना है तो इसको डिग्रेड कराने के लिए इसको टैगिंग करनी पड़ती है यूबिक्विटिन मॉलिक्यूल से, और इस तरीके से यूबिक्विटिन मॉलिक्यूल बहुत सारे जुड़ते जाते हैं। जुड़ने के बाद इसको फिर जब ये टैगिंग हो जाती है तो फिर ये ट्वेंटी सिक्स एस प्रोटियाजोम से डिग्रेड करना आसान हो जाता है। तो यूबिक्विटिन क्या है? यूबिक्विटिन भी एक Heat Shock Protein है। हम्म, आप Heat Shock Protein है जो कि एट किलो डाल्टन की प्रोटीन होती है, एट किलो डाल्टन की प्रोटीन होती है, involve in targeting other protein for the proteolytic degradation. Other proteins को डिग्रेड कराने में टारगेट करती है, मीन्स कि उसको टैगिंग करती है जिससे कि उसको रिकॉग्नाइज किया जा सके कि इस प्रोटीन को डिग्रेड कराना है। तो इस तरह से ये Heat Shock Protein के डिफरेंट टाइप हो गए। अब जब कोई भी स्ट्रेस होता है, जब कोई भी स्ट्रेस होता है तो किस तरह से Heat Shock Protein का फॉर्मेशन होता है, क्योंकि प्रोटीन है तो पहले क्या बनेगा, एमआरएनए बनेगा। तो एमआरएनए कब इंड्यूस होता है, कैसे बनता है, तो उसके लिए जैसे ही जैसे ही प्लांट पे कोई स्ट्रेस पड़ता है तो उस समय हीट शॉक फैक्टर्स की एक साइकिल चलती है और हीट शॉक फैक्टर्स की जो साइकिल होती है वो एक्टिवेट करती है Heat Shock Protein को। तो अब हम लोग यहाँ पे एक डायग्राम देखते हैं। हम्म? एक अभी सपोज कि यहाँ पे ऐसी कंडीशन है कि भी कोई प्लांट में स्ट्रेस नहीं पड़ रहा है। हम्म? जब स्ट्रेस नहीं पड़ रहा है तो जो हीट शॉक फैक्टर्स हैं, यहाँ पे देखिए ये हीट शॉक फैक्टर्स हैं और ये हीट शॉक फैक्टर्स इस तरह से यहाँ पे ये जो येलो दिख रहा है ये क्या है, एच एस पी सेवेंटी है, ठीक है। एच एस पी सेवेंटी एक प्रोटीन है, एच एस पी सेवेंटी एक प्रोटीन है जो कि यहाँ पे हीट शॉक फैक्टर से बाइंड करा हुआ है, ठीक। अब ये नॉन स्ट्रेस्ड कंडीशन है, नॉन स्ट्रेस्ड कंडीशन मतलब कि अभी प्लांट में कोई स्ट्रेस नहीं है, लेकिन जैसे ही प्लांट पे कोई स्ट्रेस पड़ा, जैसे ही स्ट्रेस पड़ता है तो ये जो इस एच एस पी सेवेंटी है, क्योंकि एच एस पी सेवेंटी तो एक मीन्स है तो Heat Shock Protein, लेकिन नॉर्मली भी नॉर्मल सेल में पाई जाती है, जैसे हमने बताया कि मीन्स प्रोटीन फोल्डिंग में इन्वॉल्व है, तो इसीलिए एच एस पी सेवेंटी अभी जब नॉन स्ट्रेस प्लांट है तो उसमें एच एस पी सेवेंटी तो पाया जा सकता है। तो एच एस पी सेवेंटी क्या है, यहाँ पे देखिए, इससे जो हीट शॉक फैक्टर है उससे क्या करके बाइंड करके रखा है, और इसको जो हीट शॉक फैक्टर्स है उसको मोनोमर के फॉर्म में रखा है। किसके फॉर्म में रखा है? मोनोमर के फॉर्म में रखा है।
आप लोग को आवाज़ आ रही है ना, मोनोमर के फॉर्म में रखा हुआ है। अब इसके बाद क्या हो रहा है कि जैसे ही प्लांट में स्ट्रेस पड़ा, तो स्ट्रेस जैसे ही पड़ता है तो हीट शॉक फैक्टर से जो हीट, ये जो हीट शॉक 70 प्रोटीन है ये क्या हो जाती है, अलग हो जाती है। जब ये अलग होती है तो जो ये हीट शॉक फैक्टर्स है वो ट्राइमर बना लेते हैं, यहाँ पे ये ट्राइमर बना लेते हैं और ट्राइमर बना के यहाँ पे एक होता है, फिर कहाँ पे मीन्स कि सेल में क्या होगा, सेल के अंदर जो जीन होगा उसमें क्या होगा, हीट शॉक एलिमेंट पाया जाएगा और ये ट्राइमर के फॉर्म में ही हीट शॉक एलिमेंट पे बाइंड कर सकता है। तो यहाँ पे ये हीट शॉक एलिमेंट के में बाइंड कर लिया। जब ये हीट शॉक एलिमेंट में बाइंड कर लिया तो क्या होगा कि एक तो पहला तो क्या होगा कि कुछ हीट शॉक प्रोटीन के एमआरएनए बनेंगे जो कि एचएसपी का फॉर्मेशन करेंगे। एचएसपी मीन सपोज कि 70 का फॉर्मेशन कर रहे हैं और, और फिर इसके बाद मतलब हीट शॉक प्रोटीन बनने लगी। इसके बाद फर्दर क्या होगा कि दूसरा मैकेनिज्म क्या हो सकता है कि इस पर फॉस्फोराइलेशन हो जाए और फॉस्फोराइलेशन होने के बाद इस पर फिर से फर्दर हीट शॉक प्रोटीन जुड़ के इस प्रोसेस को और एक्टिवेट करा दें और इस तरह से फिर ये इस फॉर्म में चेंज हुआ। फिर इसके बाद भाई तो ये जो हीट शॉक एलिमेंट है तो अब क्या होगा कि हीट शॉक एलिमेंट मीन्स कि क्या करेगा, हीट शॉक प्रोटीन की सिंथेसिस करेगा और हीट शॉक प्रोटीन बहुत सारा बनने लगेगा। तो स्ट्रेस प्लांट में जो स्ट्रेस है उसको बचाने के लिए हीट शॉक प्रोटीन की सिंथेसिस जरूरी है। तो इस तरह से हीट शॉक प्रोटीन की सिंथेसिस होने लगती है। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पे वन बाय वन पढ़ लेते हैं। In non stressed cell heat shock family normally exist in monomeric state. हमने आपको ऑलरेडी बताया कि किस फॉर्म में रहता है। देखिए यहाँ पे मोनोमर के फॉर्म में रहता है, ठीक है। जब नॉन स्ट्रेस्ड प्लांट है तो क्या होगा, मोनोमर के स्टेट के फॉर्म में रहता है। Associated with H S P seventy protein से एसोसिएटेड रहता है। Upon the onset of an episode of heat stress, जैसे ही हीट स्ट्रेस मिलता है एच एस पी सेवेंटी डिसोसिएट हो जाता है हीट शॉक फैक्टर से, विच ट्राइमेराइज, ट्राइमेराइज हो गया। जब ट्राइमर का फॉर्म बना लिया तो जो एक्टिव ट्राइमर है वो हीट शॉक एलिमेंट से बाइंड करता है। बाइंड करने के बाद हीट शॉक प्रोटीन के जीन को एक्टिवेट कर देता है और एक्टिवेट होके ट्रांसक्रिप्शन कराने लगता है हीट शॉक प्रोटीन के mRNA, leading to translation of HSP among which are H S P seventy major. मतलब कि पहले तो कम एच एस पी था, फिर जैसे ही हीट पड़ी और हीट शॉक एलिमेंट एक्टिवेट हुआ बहुत सारा एच एस पी सेवेंटी बनने लगा। फिर इसके बाद क्या होता है, द एच एस, जो heat shock factor trimer associated with heat shock element are phosphorylated. फिर दूसरा प्रोसेस क्या हो सकता है कि उसमें फॉस्फोराइलेशन कर दिया जाए। फॉस्फोराइलेशन क्या फैसिलिटेट करेगा कि एच एस पी सेवेंटी बाइंड करे और जब बाइंड मीन्स ट्राइमर से बाइंड करे और जब H S P seventy trimer complex बना लेते हैं, फिर इसके बाद क्या होता है, dissociate from heat shock element and disassemble the Phosphorylate into heat shock factor monomer which subsequently HSP reforming resetting. मतलब यहाँ पे पूरी एक साइकिल चल रही है। इस साइकिल में क्या बताया गया, यही बताया गया कि जब नॉन स्ट्रेस प्लांट है तो ये जो हीट शॉक फैक्टर है वो मोनोमर के फॉर्म में H S P seventy bind किया रहता है। जैसे ही हीट पड़ती है वैसे ही ये जो एच एस पी सेवेंटी है ये हट जाते हैं। एच एस पी सेवेंटी हट के क्या करते हैं कि ये ट्राइमर बनता है। ट्राइमर अब कैपेबल हो गया है हीट शॉक एलिमेंट से बाइंड करने के लिए। हीट शॉक एलिमेंट पे बाइंड करेगा, ट्रांसक्रिप्शन कराएगा और बहुत सारे एच एस पी सेवेंटी का फॉर्मेशन एक ऑप्टिमम मतलब कॉन्सेंट्रेशन एच एस पी सेवेंटी का था नॉर्मल कंडीशन में, लेकिन जब हीट स्ट्रेस होगा तो उस समय एच एस पी ज़्यादा बनेगा और अदर भी एच एस पी बनने लगेंगे। तो यहाँ पे एच एस पी का फॉर्मेशन हुआ। फिर ये एच एस पी क्या कर रहा है कि इस ट्राइमर के फॉर्म में आया, फिर इसके फॉर्म में आने के बाद ये आ, इसकी सिंथेसिस हो जाती है, फिर वापस ये साइकिल क्या हो, जा, हो जाती है कि फिर ये यहाँ से हट जाता है। जब ये इस पर फॉस्फोराइलेशन होता है तब ये फिर यहाँ से हट जाता है, हटने के बाद फिर ये फ्री हो जाता है, तो इसलिए साइक्लिक, इसको साइकिल कहते हैं। और फिर ये यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि ये यहाँ पे डिसअसेंबल हो जाते हैं, फिर वापस ये साइकिल इस तरह से चलती रहती है। तो H S heat shock factor से किस तरह से हम क्या बन रहे हैं, Heat Shock Protein का फॉर्मेशन हो रहा है। ठीक, तो ये समझ में आया आप लोगों को। हम्म? अब इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हुए हम लोग क्या देखते हैं कि अब प्लांट अपने आप को, एक तो आपने देखा कि हीट स्ट्रेस ही हीट स्ट्रेस जब हो रहा है तो उस समय प्लांट अपने अंदर Heat Shock Protein बनाते हैं और उस तरह से स्ट्रेस को ओवरकम करने की कोशिश करते हैं। दूसरा क्या करते हैं, उनके अंदर और क्या टॉलरेंट मैकेनिज्म है, क्या मैकेनिज्म इवॉल्व करते हैं कि वो अपने आप को बचा सकते हैं हीट से। तो क्या होता है कि जब जब किसी भी आ, मतलब सेल में हीट का स्ट्रेस होता है तो सेल का साइटोप्लाज्म एसिडिफाई हो जाता है, मतलब उसका पीएच क्या हो जाता है, पीएच उसका लो हो जाता है। और पीएच लो होने का मतलब क्या, H plus ion का कॉन्सेंट्रेशन हाई हो गया। ठीक है, तो ये होता कैसे, जब किसी भी प्लांट पर हीट स्ट्रेस पड़ता है तो यहाँ पे जो ये आप देख रहे हैं ये एटीपेज, प्रोटॉन एटीपेज जो पाए जाते हैं, ठीक है, ये एटीपेज इनिबिट हो जाते हैं। देखिए यहाँ पे भी ये पाए जा रहे हैं वैक्यूल में और ये पाए जा रहे हैं मेम्ब्रेन में। इनका काम क्या, देखिए यहाँ से बाहर की तरफ H plus जा रहा है, यहाँ पे क्या है, इस साइटोसॉल से यहाँ पे वैक्यूल में H plus जा रहा है। तो इन प्रोटॉन पंप की वजह से क्या किया जा रहा है, इन प्रोटॉन पंप की वजह से ये हो रहा है कि प्रोटॉन का कॉन्सेंट्रेशन साइटोप्लाज्म में क्या किया जाए, मतलब कम रखा जाए, प्रोटॉन का कॉन्सेंट्रेशन साइटोप्लाज्म में कम रखा जाए। जब साइटोप्लाज्म में प्रोटॉन का कॉन्सेंट्रेशन कम होगा तो पीएच उसका फिजियोलॉजिकल मेंटेन रहेगा या पीएच मतलब एसिडिफाई नहीं होगा।
लेकिन जब हीट स्ट्रेस पड़ता है तो उस समय ये इनिबिट हो जाते हैं, ये इनिबिट हो जाते हैं। जब ये इनिबिट हो जाएंगे तो ये जो प्रोटॉन यहाँ साइटोसॉल से वैक्यूल में जा रहे थे वो भी नहीं जा पाएंगे, जो प्रोटॉन साइटोसॉल से बाहर जा रहे थे वो भी नहीं जा पाएंगे, एपोप्लास्ट रीजन में मान लीजिए वो भी नहीं जा पाएंगे। तो ऐसे केस में क्या होगा कि सेल के जब स्ट्रेस वाली कंडीशन होगी तो स्ट्रेस वाली कंडीशन में प्रोटॉन के कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाएंगे और सेल क्या हो जाएगी, एसिडिफाई हो जाएगी, ठीक है, एसिडिफिकेशन होता है। जब एसिडिफिकेशन प्लांट में इस साइटोसॉल का हो जाता है तो ऐसे केस में क्या होता है, कैल्शियम आयन जो ये चैनल है ये खुल जाता है। जो वैक्यूल में आपको पता है कि कैल्शियम आयन एक्यूमुलेटेड रहते हैं और वो कैल्शियम आयन खुल जाता है, कैल्शियम आयन साइटोसॉल में बहुत सारा आ जाता है। दूसरी तरफ से जो मेम्ब्रेन में कैल्शियम आयन, अ, अ, मतलब था वो भी खुल गया क्योंकि प्लांट पे स्ट्रेस आया है। जब कैल्शियम आयन बहुत सारा साइटोप्लाज्म में आ जाता है तो एक कैल्शियम बाइंडिंग प्रोटीन होती है कैलमॉडलिन, ठीक है, कैल्शियम बाइंडिंग प्रोटीन होती है कैलमॉडलिन। कैलमॉडलिन से, कैलमॉडलिन एक ऐसी प्रोटीन है जब इस पर कैल्शियम बाइंड करता है तो ये एक्टिव फॉर्म में आ जाती है। तो साइटोसॉल में जो कैम है, कैलमॉडलिन प्रोटीन है, जिसको हम लोग शॉर्ट में कैम कहते हैं, वो इनएक्टिव फॉर्म में है। जैसे ही कैल्शियम आयन साइटोसॉल का बढ़ा वैसे ही ये एक्टिव फॉर्म में आ जाती है। ये कैम क्या करता है, ये कैम एक एंजाइम होता है ग्लूटामेट डी कार्बोक्सिलेज, जो ये जी ए डी लिखा हुआ है, ये जो जी ए डी लिखा है ये, ये क्या है, ये इसका नाम, ये जो यहाँ पे इनएक्टिव फॉर्म में दिखा रहा है इसका नाम है ग्लूटामेट डी कार्बोक्सिलेज। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है ग्लूटामेट डी कार्बोक्सिलेज। तो ये जो ग्लूटामेट डी कार्बोक्सिलेज है ये इनएक्टिव फॉर्म में रहता है, लेकिन जैसे ही ये कॉम्प्लेक्स बनता है इससे बाइंड करता है तो ये एक्टिव फॉर्म में आ जाता है। जब ये glutamate D carboxylase active form में आता है तो इसका काम क्या होता है, इसका काम है ग्लूटामेट से गाबा बनाना, ठीक है। गाबा आप, आपको मैम ने बायोकेमिस्ट्री में पढ़ाया होगा, गामा अमीनो ब्यूटेरिक एसिड, गाबा, ठीक है, गाबा बनने लगता है। अब ये जो गाबा बन रहा है इसके लिए एक तो आपको पता है यहाँ पे ग्लूटामेट से बन रहा है और इसके साथ साथ चाहिए प्रोटॉन। अब देखिए क्योंकि साइटोसॉल में प्रोटॉन का कॉन्सेंट्रेशन स्ट्रेस की वजह से बढ़ा हुआ था, जिसकी वजह से सेल एसिडिफाई हो गई थी, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि जब ये पूरा मैकेनिज्म कैल्शियम आयन खुला और ये जी ए डी मतलब कि जो ये ग्लूटामेट डी कार्बोक्सिलेज एक्टिव हुआ, तो इसने प्रोटॉन को यूज करना शुरू कर दिया और गाबा बनाना शुरू कर दिया। जब प्रोटॉन का यूज होना शुरू हो जाएगा तो फिर प्रोटॉन का कॉन्सेंट्रेशन क्या हो जाएगा, ड्रॉप करेगा, प्रोटॉन का कॉन्सेंट्रेशन ड्रॉप करेगा, तो सेल एसिडिफिकेशन से अब किस तरफ जाएगी, फिजियोलॉजिकल पीएच की तरफ जाएगी या एल्कलाइजेशन की तरफ जाएगी। तो इस तरह से फिर क्या होगा कि प्रोटॉन, इस तरह से प्लांट अपने अंदर स्ट्रेस को टॉलरेट करते हैं, मतलब हीट स्ट्रेस पड़ा, हीट स्ट्रेस पड़ने के बाद फिर क्या हो रहा है, कि ये प्रोटॉन पंप इनहिबिट हो गए, जिससे कि सेल के अंदर एसिडिफिकेशन हो गया। अब बहुत लंबे समय तक एसिडिफिकेशन हो गया तो सेल क्या हो जाएगी, खराब हो जाएगी। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि कैल्शियम आयन बाहर निकलते हैं। कैल्शियम आयन बाहर निकल के क्या करते हैं कि कैलमॉडलिन प्रोटीन को एक्टिव कराते हैं। कैलमॉडलिन किसको एक्टिव कराता है, ग्लूटामेट डी कार्बोक्सिलेज। और ग्लूटामेट डी कार्बोक्सिलेज का काम क्या है, ग्लूटामेट से गाबा बनाना। लेकिन उसके साथ साथ ये यूज करता है प्रोटॉन, प्रोटॉन की भी जरूरत होती है। तो जो जिसकी वजह से जब स्ट्रेस पड़ा था, प्रोटॉन के कॉन्सेंट्रेशन बढ़े थे, बढ़े हुए थे, तो प्रोटॉन के कॉन्सेंट्रेशन घटने शुरू हो जाते हैं और प्लांट जो सेल है वो फिजियोलॉजिकल पीएच की तरफ शिफ्ट होने लगती है। और दूसरी तरफ यहाँ पे कुछ आप देख रहे हैं जैसे कि कैक्स वन, कैक्स टू, तो ये सब क्या है, ये कैल्शियम मीन्स ये चैनल है या एसीए, ये सब कैल्शियम ये पंप है, एसीए पंप है। तो ये सब का काम क्या है, ये कैल्शियम आयन को अंदर, अब सपोज कि स्ट्रेस खत्म हो गया, स्ट्रेस खत्म हो गया तो ये कैल्शियम आयन बाहर रहने का क्या मतलब है, फिर रहेंगे तो कैलमॉडलिन को एक्टिव रखेंगे। तो जब कैल्शियम आयन का काम नहीं होता है तो इनको इस तरह से यहाँ पे वैक्यूल के अंदर भेज दिया जाता है, हम्म, या फिर ये बाहर भेज दिए जाते हैं। देखिए यहाँ पे बाहर जा रहे हैं। तो इस तरह से ये पूरा हीट स्ट्रेस की वजह से जो टॉलरेंस मैकेनिज्म है वो है। अब यहाँ पे देखिए जो हमने बताया वही लिखा है, heat stress causes the reduction of cytosolic pH, ठीक है। जैसे हीट स्ट्रेस होता है साइटोसोलिक पीएच क्या होता है, कम होता है, जिसकी वजह से इनहिबिट होता है प्रोटॉन पंपिंग एटीपेज इनहिबिट हो जाता है। जब वो इनहिबिट होता है तो क्या होता है कि यहाँ पे मतलब वैक्यूल में भी इनहिबिट होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में भी इनहिबिट होता है, हम्म? तो जिसकी वजह से सेल के अंदर एसिडिफिकेशन होता है। एसिडिफिकेशन होने की वजह से क्या होता है कि changes in calcium homeostasis, cell के अंदर साइटोप्लाज्म में कैल्शियम homeostssis, homeosttasis चेंज होता है और चेंज होने के बाद क्या करता है, affecting influx of calcium ion into cytosol. इससे क्या होता है कि बहुत सारा कैल्शियम साइटोसॉल में आता है, आने के बाद वो कहाँ से आ सकता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन से आ सकता है या फिर वैक्यूलर कैल्शियम चैनल से आ सकता है, हम्म? और फिर इस तरह से क्या होता है कि कैल्शियम आयन इंक्रीज हो जाता है cytosol solic calcium, lead to activation of calmodulin, calmodulin को एक्टिवेट कराता है। कैलमॉडलिन जब एक्टिवेट हो जाता है तो ये ग्लूटामेट डी कार्बोक्सिलेज को एक्टिवेट कराता है। ग्लूटामेट डी कार्बोक्सिलेज क्या करता है, गामा गाबा बनाता है। गाबा बनाने के लिए इसको क्या यूज करना होता है, प्रोटॉन, ठीक है, कंज्यूम करता है प्रोटॉन, और इस तरह से साइटोसॉल का पीएच क्या हो जाता है, हाइयर की तरफ शिफ्ट होता है। In the process of mediating increase in cytosolic और पीएच साइटोसॉल का बढ़ने लगता है। CAX one, CAX two, transport protein, ACA और ये क्या है, कैल्शियम एटीपेज है, ठीक। तो इस तरह से आपने इसका पूरा मैकेनिज्म समझ लिया कि हीट टॉलरेंस को कैसे मतलब टॉलरेट करते हैं प्लांट, है ना, हीट स्ट्रेस को कैसे टॉलरेट करते हैं प्लांट, ये समझ में आया।